हेलो एब्रीबन वेल्कम बैक टू कभीताई सेयर ओनलाइन कंपेडिशन सेरीज की लेटेस अपडेटेड वीडियो में आप साधर आमंत्री थें तो चलिए शुरू करते हैं यह है इसका इंट्रोडक्शन स्किल ग्रोथ फाउंडेशन ने अपना पहला नेशनल पोश्टर कंपेडिशन 2021 सभी स्कूल और कॉलेज श्टूडेंट्स के लिए लॉंच किया है फ्रॉम आल पार्ट्स ओफ इंडिया बाकी आप ये नोट रीड कर सकते हैं पोश्टर की थीम यानी टॉपिक होनी चाहिए कंजर्बेशन ओफ ग्राउंड बॉटर प्राइज एज यहां पे बिनर को एवाल्ड किया जाएगा 31 सो रुपे का कैश मनी और मेरिट इसल्टी फिकेट रनर अप को मिलेगा 21 सो रुपे का कैश प्राइज और इसल्टी फिकेट और सेकेंड रनर अप को दिया जाएगा 500 रुपे का कैश प्राइज साथ ही साथ मेरिट सल्टी फिकेट सभी पार्टिसिपेंट को पार्टिसिपेशन इसल्टी फिकेट मिलेगा लड़कियों के लिए कोई भी फीस नहीं है लड़कियों के लिए ये फ्री है रेजिस्ट्रेशन लिंक है ये गूगल फॉर्म जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा रूल्स इच पार्टिसिपेंट सिर्फ एक ही पोश्टर समिट कर सकता है स्कूल का एक बैलिड आईडी प्रूफ जरूर अटैच होना चाहिए एंट्री के साथ रेजिस्ट्रेशन कमपल सरी है इच पार्टिसिपेंट के लिए प्रतिभागियों को अपनी एंट्रीज को सेंड करना है दस सितंबर से पहले आदस सितंबर के दिन इन तीनों में से एक आप्शन के थ्रू पहला आप्शन है गूगल फॉर्म और दूसरा आप्शन है गीमेल स्किल ग्रोथ फाउंडेशन एड़ रेट जीमेल डाट कॉम त पोश्टर के नियम पोश्टर मेड होना चाहिए ओन एठी या एफोर साइज शीट विद मार्जिंस ड्रॉन विद ब्लैक इंक फोटोग्राप्स 3D अबजेक्ट प्रिंट आउट एकसेप्ट नहीं किये जाएंगे ओरिजनल और हैंड डन बर्क सम्मिट होना चाहिए स्कूल नेम मुश्ट बी क्लियरली मेंशन्ड ओन शीट जो थीम है वो मेन फोकस होना चाहिए पोश्टर का जजेज और जजमेंट क्राइटेरिया फाइब जजेज और गनाइजर की तरफ से सेलेक्ट करेंगे बेश्ट ट्वेंटी पोश्टर इच बेश्ड ओन थीम के मता स्वाविक एक कॉल्डेंस ओरिजनलिटी क्रियेटिविटी वेदर और नौट दा गिवन इंस्ट्रक्शन्स है बीन फॉलोड एलिजिविल्टी योग यता स्टूडेंट्स पर्सूइंग फिप्ट तू ट्वेल्थ एंड कॉलेज स्टूडेंट्स फ्रम एनी गॉवर्में होगी एलिजिविल्टी के लिए बीजिश्ट्रेशन की शुरुत हुई है पाँच अगस्त से और लास्ट डेट है पाँच सितम्बर समीशन की लास्ट डेट हैं दस सितम्बर रिजल्ट डिकलेर होंगे 20 सितंबर को बॉइस के लिए 20 रुपे रेजिस्ट्रेशन फीस है और उनको पेही करनी होगी फीस उसके बिना एंट्री एकसेप्ट नहीं होगी यह हैं कॉंटेक्ट आप्शन्स आप इनका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं या इनको सेब कर सकते हैं